नमस्कार यूपितक में आपका स्वागत है मैं हूँ स्वन्तोष कुमार उत्तपरदेश में होने वाले निकाय चुनाओ को लेकर भले ही सरकार कवायद शुरू कर चुकी हो लेकिन कानूनी पेचीदगिया हैं जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही उत्तपरदेश सरकार ने सुप्रीम कोट के दखल के बाद पिछला वर्ग आयोग गठेद किया पिछला वर्ग आयोग ने अपने रिपोर्ट सरकार को सौंपी और आयोग की रिपोर्ट के आधार पर उत्तपरदेश के नगर विभाग ने आरक्षन की अन्तिब सूची जारी की यानि कि प्रदेश में जितने भी नगर निगम हैं नगर पालिका हैं पंचायत हैं सभी जगापर जो अध्यक्षपत के लिए जो सूची थी जो आरक्षन की सूची थी उसको जारी कर दिया जिस पर 6 अप्रेल यानि आज जो आपत्ती थी उसको दाखे लोना था लेकिन सरकार के इस कवायत के बीच ही एक बार फिर याचिका दायर होने लगी और इस बार याचिका दायर हुई लखिमपुर की निखासन के रहने बाले विकासागरवाल के तरफ से विकासागरवाल ने अपनी याचिका में सवाल किया कि क्या आगरवाल जाती राजनेतिक पिछड़ा जाती में आती है और जो पिछड़ावरगायों की रिपोर्ट थी उसको अभी तक सरकार ने सरजनिक नहीं किया आज हाई कोट की लखनों बेंच में इस मामले पर जस्सिस राजन रॉय और मनीश कुमार की बेंच ने सुनवाई करते हुए सरकार को साफ आदेश दिया कि चार दिन के अंदर सरकार पिछड़ावरगायों की रिपोर्ट को सार्जनिक करे और अब सरकार इस मामले में नगर विकास विभाग की वेबसाइट पर पिछड़ावरगायों की रिपोर्ट को सारी एनेग्जर्स के साथ यानि सनलगनों के साथ अपलोड करेगी यानि सार्जनिक करेगी विकास अगरवाल ने दूसरी याचिका दायर की थी कि क्या उनकी जो अगरवाल जाती है वो आती है पिछड़ावरग की जो राजनेतिक तोर पर जो पिछड़ी जातिया है इस पर सरकार के तरफ से जवाब दाकिल किया गए कि नहीं उत्ताप्रद करेश में अगरवाल जाती राजनेतिक पिछड़ी जातियों में नहीं आती है और इसके साथ इस सरकार ने एक सूची भी कोड को दी है जिसमें उन जातियों की सूची दी है जो राजनेतिक तोर पर पिछड़ी थी विकास अगरवाल की याचिका पर तो सुनवाई पूरी हो गई याचिका डिस्पोस ओफ हो गई लेकिन वही दूसरी तरफ हाई कोड की लखनों बेंच में मुरादाबाद से भी एक याचिका पड़ी है जिस पर हाई कोड की लखनों बेंच इसी मामले में फिर कल करेगी सुहेल खान की आचिका में अगर जो मुख्य बिंदु जो हैं उसमें देखा जाए तो यह आचिका में कहा गया कि पिछड़ावर्ग आयोग की रिपोर्ट के आधार के बाद जो सरकार अध्यादेश लाई है उस अध्यादेश को ही चुनोती दी गई है अब इस मामले करते में हाई कोड के लक नवेंच को और सुनवाई करनी है देखते हैं निकाय चुनॉव में होने वाली इन कानूनी पेचीद्गियों से क्या असर पड़ता है क्या इक बार फिर निकाय चुनॉव तल लेंगे या ऐसे ही कानूनी पेचीदगियों के बीच कोर्ट अपना दिशा नर्देश देने के साथ निकाय चुनाओ भी समय पर हो पाइंगे तेमरा परसंदीब के साथ संदोश कुमारा की यूपिता